नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत और आप देखना शुरू कर चुके हैं बिहार के संविदा कर्मियों का लोकप्रिय network news 444 news network. तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। दोस्तों आप जान लीजिए, आज हम आपको वह बातें बताएंगे जो आपको कहीं सुनने को और जानने को नहीं मिलेगी। आज जो बातें हम आपको बताने वाले हैं वह अत्यंत ही महत्वपूर्ण और ज़रूरी बातें हैं जो बिहार के तमाम संविदा कर्मी जनप्रतिनिधियों के लिए जाननी जरूरी है। तो आज का वीडियो बहुत छोटा होगा और हम बहुत कम समय में आपको तथ्यात्मक बातों से अवगत करा देंगे, जिससे आपका जो है कि दिमाग लॉक है वह अनलॉक हो जाएगा। आप अपनी स्थिति को समझ पाइएगा कि आप क्या हैं। यदि आप संविदा कर्मी हैं तो आपकी वस्तु स्थिति क्या है यह आप जान पाइएगा। साथ ही आप बिहार के जनप्रतिनिधि हैं तो आपकी क्या स्थिति अभी चल रही है बिहार में, इससे भी हम आपको अवगत करा देंगे। तो दोस्तों आइए बिना देरी किए शुरू करते हैं। उससे पहले आपने यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए, ताकि यह महत्वपूर्ण वीडियो की महत्वपूर्ण जानकारी से बिहार के तमाम संविदा कर्मी और जनप्रतिनिधि अवगत हो सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे बिहार के जनप्रतिनिधियों की। चूँकि इन लोगों का शपथ ग्रहण हाल फिलहाल में हुआ है और नवनिर्वाचित बहुत सारे प्रतिनिधि चुनाव जीत कर आए हैं, उन लोगों को जो है कि वास्तविकता से अवगत कराना अत्यंत ही आवश्यक है। तो अभी की जो स्थिति चल रही है, पंचायती राज विभाग ने पत्र जारी किया है और जो आपका जीपीडीपी सबकी योजना सबका विकास, देखिए केंद्र सरकार ने एक नया योजना शुरू किया था। इस योजना को लेकर बिहार में ग्राम सभा का आयोजन किया गया था दो चरणों में, जिसमें पहले चरण का ग्राम सभा का बैठक संपन्न हो चुका है कहीं-कहीं और कहीं होने वाला था और दूसरे चरण का बैठक बाकी था। इस बीच कोरोना महामारी ने जनप्रतिनिधियों के जो किए कराए करने वाले काम थे, जो होने वाली विकास थी और इन लोगों से संबंधित कार्य था, उस पर पानी फेरा है। तो आप जान लीजिए कोरोना ने पानी फेरा है और यहाँ जो है कि आप लोगों के ग्राम सभा की जो द्वितीय चरण की बैठक थी उसे पंचायती राज विभाग ने स्थगित कर दिया है। और स्थगित करने का क्या उद्देश्य था कि कोरोना गाइडलाइंस है, कोरोना में इसमें जो है कि पंचायत के 10% की आबादी को जो है कि ग्राम सभा में भाग लेना होता है, जो कि एक संख्या है और इस संख्या में कोरोना का विस्तार हो सकता था। इसी को दर्शाते हुए पंचायती राज विभाग ने जो है कि गाइडलाइंस जारी की है कि अगले आदेश तक जो है कि ग्राम सभा की बैठक नहीं होगी, जिसकी वजह से 21 जनवरी के बाद ही अब ग्राम सभा की बैठक होगी, ऐसा पंचायती राज विभाग के सूत्र बता रहे हैं। इसका जो है कि आपको क्षति क्या हुआ, तो मैं सीधे सीधे शब्दों में बता देना चाहता हूं कि नवनिर्वाचित जो वार्ड सदस्य हैं उन्हें अब लक्ष्मी का दर्शन, जो उनको लक्ष्मी आने वाली थी पंचायतों का विकास करवाने के लिए, उस लक्ष्मी का दर्शन अब जनवरी में नहीं हो पाएगा। इसके लिए अब आपको फरवरी माह का इंतजार करना होगा। चूँकि जो है कि ग्राम सभा ही आपकी इक्कीस जनवरी के बाद होगी, तो आपका जो है कि सरकार की महत्वाकांक्षी योजना जो शुरू हो रही थी, बहुत अच्छी योजना है, इतना लाभकारी और लाभप्रद योजना है, सबकी योजना सबका विकास इस योजना का नाम है। और इसी को लेकर ग्राम सभा दो चरणों में शुरू हुई थी और हमारे नवनिर्वाचित वार्ड सदस्य भाई बंधु समझ भी नहीं पाए थे कि यह किस चीज़ के लिए बैठक हो रहा है। बैठक हो रहा था जो है कि सबका योजना सबका विकास जो है उसके लिए इंदिरा आवास की सूची के अनुमोदन के लिए, इन्हीं सब बातों के लिए बैठक हो रही थी, जिस पर कोरोना ने पानी फेरा है। और आप लोगों की यह बैठक जो है कि 21 जनवरी के बाद ही होगी और लक्ष्मी का दर्शन अब लगता है कि फरवरी या मार्च माह में भी आप लोगों को होगा और आप लोग पंचायतों का विकास करवा पाइएगा। तो यह वह महत्वपूर्ण खबर है जो हमने बिहार के जनप्रतिनिधियों को दिया है, जो इस चैनल के अलावे दूसरे कहीं जगह दूसरी जगह आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि सबकी योजना सबका विकास एक जो है कि केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है, उसी के लिए जो है कि ग्राम सभा आयोजित थी, किंतु जो है कि ग्राम सभा को अब रोक दिया गया है। तो आप लोग उम्मीद है कि आप लोगों को अपनी जानकारी पता चल गई होगी। अब बात करते हैं थोड़े समय में संविदाकर्मी भाई बहनों की। तो देखिए, मेरे पास एक सूची है, सूची में कुछ चर्चित संविदा कर्मियों के नाम है जिन्हें आमतौर पर सभी लोग जानते हैं। वैसे तो संविदा कर्मी बहुत हैं और अच्छे अच्छे मानदेय और पद ले रखे हैं, जिनका नाम भी जैसे कि आप जेई के बारे में नहीं जानते। जेई कई प्रकार के सात निश्चय के जेई हैं, इंदिरा आवास के जेई हैं, इंदिरा आवास में नाजिर होते हैं, इंदिरा आवास में जो है कि बहुत सारे जो उसके स्टाफ होते हैं। लेकिन उन सारी बातों के पीछे जाने से पहले हम अवर्गीकृत और वर्गीकृत क्या है संविदाकर्मी जान ले और ध्यानपूर्वक सुनिएगा। आप सभी लोग यदि इस वीडियो पर आ गए हैं तो आप इसको ध्यानपूर्वक सुनने और समझने का प्रयास कीजिएगा, सिर्फ फोटो मत देखिएगा, तब आप समझ पाइएगा और जब समझ पाइएगा तब अपना अधिकार लेने में सक्षम हो पाइएगा। तो हम आज आपको बताने वाले हैं वर्गीकृत और अवर्गीकृत की चर्चा क्रम संविदाकर्मी महासंघ करता रहता है। यह एक कानूनी शब्द है।
तो हमारे पास एक सूची है, सूची में हमने कुछ नाम लिख रखे हैं संविदा कर्मियों के, जो चर्चित संविदा कर्मी हैं। उसमें हमने लिख रखा है इंदिरा आवास सहायक, पंचायत रोजगार सेवक, विकास मित्र, लेखापाल सह आईटी सहायक, समाज कल्याण विभाग आईसीडीएस ऑपरेटर, राजस्व एवं भूमि सुधार चकबंदी के संविदा कर्मी, मनरेगा में कार्यरत संविदा कर्मी, पीएचडी के ऑपरेटर होते हैं या वर्गीकृत हैं, अतिथि शिक्षक, ग्रामीण शिक्षक, स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट आईसीडीएस के होते हैं, सैप के पुलिस जवान, संविदा अमीन, कृषि विभाग उद्यान निदेशालय, एलएसबीए के पर, प्रखंड समन्वयक, लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान जो चलता है उसके प्रखंड समन्वयक होते हैं। स्वास्थ्य विभाग में एएनएम होती है और कार्यपालक सहायक को तो सभी लोग जानते हैं, लगभग सभी कार्यालयों में बिना कार्यपालक सहायक के आज कोई काम नहीं होता है। यही डाटा एंट्री ऑपरेटर और जो है कि कंप्यूटर ऑपरेटर का काम करते हैं। आंगनबाड़ी सेविका होती हैं, सहायिका होती हैं, आशा वर्कर्स हैं और न्याय मित्र होते हैं, ग्राम कचहरी सचिव होते हैं, किसान सलाहकार, रात्रि प्रहरी, टोला सेवक जैसे तमाम जो है कि इन लोगों को, और ये सभी लोग अपने आप को कहते हैं कि हम संविदा कर्मी हैं। तो सबसे पहले समझ लीजिए कि संविदा संविदा कर्मी का अर्थ क्या होता है। कॉन्ट्रैक्ट, आप लोगों की बहाली हुई है कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट एक अंग्रेजी का शब्द है, शब्द है जिसका अर्थ होता है अनुबंध। अनुबंध भी कहिए या सीधी भाषा में उसको ठेकेदार कहिए, ठेका। तो इसमें जो है कि वर्गीकृत कर दिया है सरकार ने। अब जैसे आपको बता दें, इंदिरा आवास सहायक हुए, पंचायत रोजगार सेवक, विकास मित्र, टोला सेवक, ये लोग जो हैं इन लोगों को सरकार ने अस्थायी कर रखा है। ये लोग जो है वर्गीकृत, इनको या फोर्थ ग्रेड या दूसरे वर्ग या तीसरे वर्ग में सरकार जो है कि मानती है कि ये सरकारी कर्मी है। और इन लोगों का उदाहरण अब ध्यान दीजिएगा, जिन लोगों की सेवा अस्थायी कर दी गई है उन्हें वर्गीकृत कर दिया गया है, उन्हें सरकारी कर्मी का दर्जा प्राप्त है। इन लोगों को है कि ईपीएफ मिलता है, चूंकि इनके सेवा विस्तार की आवश्यकता नहीं पड़ती है इसलिए इनको ईपीएफ देना सरकार की मजबूरी है, क्योंकि सरकार इन्हें साठ सालों के लिए रखे हुए है। इनका एक सीमा तय है कि ये लोग साठ वर्षों तक सरकार का काम करेंगे। उस परिस्थिति में इनको जो है कि ईपीएफ आदि की सुविधा देना कानूनी रूप से बाध्य बाध्यता है। लेकिन कुछ वैसे संविदा कर्मी जिनका सेवा विस्तार होता है, यानी कि जिनका कोई टर्म कंडीशन जो है उनका पाँच साल, दो साल या ग्यारह माह के लिए रखा है, उनको एक जो एक, एक सरकारी कर्मी का सीमा होता है तय सीमा, उतने तय सीमा के लिए उन्हें नहीं रखा गया है। किसी को ग्यारह माह, किसी को पाँच साल, किसी को चार साल के लिए रखा है, जिन्हें सेवा विस्तार दिए जाने की आवश्यकता समय समय पर पड़ती है।
उन लोगों को जो है कि अवर्गीकृत कहा जाता है, यानी कि वे किसी वर्ग के नहीं है, वे कॉन्ट्रैक्टर हैं, अनुबंध अनुबंध एक ठेकेदार की तरह है। अब बंधुआ मजदूरी और अनुबंध में अंतर क्या है, सरकार यहाँ फंस जाती। अब इसमें जो है कि आपका टर्म कंडीशन में लिखा हुआ है कि आप जब चाहें नौकरी छोड़कर जा सकते हैं, इसलिए अब बंधुआ मजदूरी नहीं है। किंतु यदि इसी में टर्म कंडीशन में रहता कि आप पाँच साल तक आपको नौकरी करना ही करना है, आप किसी परिस्थिति में छोड़कर नहीं जा सकते हैं, तो इसे बंधुआ मजदूरी के कैटेगरी में आ जाता है या बंधुआ पूर्ण रूप से या बंधुआ मजदूरी हो जाता। तो इसमें बहुत कम संविदा कर्मी हैं जिनका जो है कि अब टर्म एंड कंडीशन ऐसा है कि समय समय पर उन्हें सेवा विस्तार की आवश्यकता, चूंकि आप जो है कि लगातार किसी को सेवा में बनाए रखिएगा तो आप उसको जो है कि सारी सुविधाएं आपको देनी पड़ेंगी। आपको उसको ईपीएफ देना होगा, कर्मचारी भविष्य निधि जिसे कहते हैं, मेडिकल सुविधा, महंगाई भत्ता वगैरह सब कुछ देना होगा। इसी खर्च को बचाने के लिए सरकारें क्या करती है कि पाँच साल पर सेवा विस्तार करती है, ताकि वह यह बात जब भी न्यायालय में जाएगा तो सरकार कहेगी कि हम तो इनको जो है कि इतने दिनों के लिए ही रखे थे और हमने इनका सेवा विस्तार किया है। लेकिन ऐसा नहीं होता है, सरकारें फंस जाएंगी। फंसेंगी कहाँ? जब न्यायालय देखेगा कि आपने लगातार पंद्रह वर्षों तक रेगुलर सर्विस में रख लिया, रेगुलर सर्विस में आपने मानदेय देकर रख लिया, भले ही बीच बीच में आपने सेवा विस्तार ही किया हो, तो वह तो आदमी जो है कि सेवा में रह गया। तो वहाँ जो तो इस चीज़ को लाने के लिए आपको न्यायालय में जाना होगा और न्यायालय की स्थिति अभी बहुत ख़राब है। अभी ऐसी स्थिति हो गई है, मैं तो क्या कहूँ कि केस फाइल कीजिएगा तो आपका जो है कि नंबर में आने में ही बहुत समय लग जाता है, क्योंकि बहुत सारे मुकदमे पेंडिंग हो गए हैं, इसलिए त्वरित न्याय नहीं मिलता है और संविदा कर्मियों का जो है कि भविष्य खराब होता है। तो उम्मीद करता हूं कि यह वर्गीकृत और वर्गीकृत का फर्क आप लोग समझ गए होंगे। तो ये विकास मित्र, टोला सेवक, इंदिरा आवास सहायक, रोजगार सचिव, इन लोगों का सेवा विस्तार नहीं होता है। ऐसे बहुत सारे हैं जिनका सेवा विस्तार नहीं होता है, क्योंकि इन लोगों का सेवा साठ साल के लिए अस्थायी कर दिया गया है। और ये लोग भी इस बात को नहीं जानते हैं कि इन लोगों को अब क्या दर्जा प्राप्त है। इन लोगों को सरकारी कर्मी का दर्जा प्राप्त है और जिन लोगों का जो है कि सेवा विस्तार करती है सरकार, उन्हें उलझा कर रखे हुए है ताकि अन्य खर्च जिसमें कर्मचारी भविष्य निधि, मेडिकल सुविधा, महंगाई भत्ता, यात्रा भत्ता आदि का खर्च सरकार बचा सके इसके लिए, और उन्हें जो है कि एक ठेकेदार की तरह, एक चौकीदार की तरह, जिसका जो है कि कोई समय सीमा तय नहीं होता है, उनसे कार्य ले सके। तो अब उम्मीद है कि आपको अपनी स्थिति का ज्ञान हो चुका होगा। यदि आपका सेवा विस्तार नहीं होता होगा तो आपको ईपीएफ आदि और सारी सुविधाएं सरकार देती होंगी, और यदि आपका सेवा विस्तार करती होगी सरकार तो समझ लीजिए आपका शोषण हो रहा है, आपको न्यायालय का रुख करना चाहिए।
तो मिलेंगे अगली वीडियो में इससे भी महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों तक हमारी जो बातें हैं पहुंच सके। इस अभियान में जिसको हम चला रहे हैं, दबे कुचले को आगे लाने का, उनके अधिकारों से उनको जो है कि हक दिलवाने का, उसमें हमको सफलता मिले। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय संविधान, जय बिहार।